Good morning all of you friends. आज की क्लास में हम लोग footprint without feet lesson को पढ़ेंगे। यह लेसन बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि सबसे स्ट्रेंजेस वाली बात यह है कि आपकी बुक का भी नाम footprint without feet है और इस लेसन का नाम भी footprint without feet है। इसलिए एग्जाम के व्यू से यह लेसन बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाती है आप लोगों के लिए। इस लेसन में हम लोग एक साइंटिस्ट के बारे में अध्ययन करेंगे। एक साइंटिस्ट अपने मेहनत के बल पर एक ऐसे ड्रग्स को तैयार कर लेते हैं और उसके सेवन करके अपने आप को ऐसी शक्ति प्राप्त कर लेते हैं कि जब चाहे तब ये अपने आप को इनविजिबल या ट्रांसपेरेंट या विलुप्त कर लेते हैं। जब भी चाहे ऐसी शक्ति इसके अंदर आ जाती है। तो क्या फ्रेंड्स आप ही बताइए कि इस भरी दुनिया में जहां पर तन्हाइयों, कॉम्प्लिकेटेड से यह दुनिया भरी है, इसके लिए जिंदगी जीना आसान हो जाती है। यह वही दुनिया है जहां पर अपनी आंखों के आंसू को छुपाना पड़ता है और अपनी होठों की मुस्कान को भी दबाना पड़ता है। तो इस दुनिया में इसे जिंदगी जीना आसान पड़ जाती है। तो वही हम लोग इस लेसन में स्टडी करेंगे कि इन्होंने अपनी लाइफ को कैसे जीता है। जब इसके पास ऐसी शक्ति मिल जाती है तो यह अपने लाइफ को कैसे जीता है। Then come to the point. यह स्टोरी स्टार्ट जो होती है एक लंदन शहर से स्टार्ट होती है। लंदन शहर में एक होटल के किनारे दो लड़का आपस में गॉसिप कर रहे होते हैं, गप कर रहे होते हैं। तो उसी टाइम वहाँ उन दोनों ने एक स्ट्रेंजर्स, एक मिरेकल इंसिडेंट होते हुए देखता है। अपनी आंखों के सामने एक मिरेकल, एक स्ट्रेंजर्स चमत्कार होते हुए देखता है। वह चमत्कार ये था कि कोई आदमी के पैर के निशान उसके टाइल्स पर, उसके फर्श पर चलता हुआ दिखाई दे रहा था। जब इसे लगा और उन्होंने देखा कि कोई तो आदमी है नहीं, तो ये पैर का निशान कहाँ से आ रहा है, ये पैर का निशान यह कहाँ से आ रहा है। तो इन्होंने डिसीजन लिया कि इसका पीछा किया जाए और ये दोनों लड़का जो है सो उसके पीछे पीछे चलने जाने लगे, उसके पीछे पीछे जाने लगे। जब कुछ दूर आगे गया तब देखा धीरे धीरे सीढ़ियों से जब उतर रहा था तो कुछ दूर जाने के बाद यह पैर का निशान विलुप्त हो जाता है। जब विलुप्त हो जाता है तो ये लोग अपने आप में डर जाते हैं। इन लोगों को लगता है कि कोई घोस्ट है, भूत है, और वहां से दौड़ते हुए भागता है। लेकिन वह कोई घोस्ट या कोई भूत नहीं था। वह कौन था? तो वह एक साइंटिस्ट था। जो इस लेसन में साइंटिस्ट है वही साइंटिस्ट था जिन्होंने अपनी मेहनत के बल पर अपने ड्रग्स से अपने आप को इनविजिबल कर लिया था, ट्रांसपेरेंट कर लिया था। तो उस साइंटिस्ट का नाम क्या था? तो ग्रिफिन।
ग्रिफिन। ग्रिफिन इस साइंटिस्ट का नाम था जो अपने आप को इनविजिबल कर रहा था, वही चलता जा रहा था। तो ग्रिफिन जो है, it is said that Griffin is very intelligent and brilliant. यह कहा जाता है कि ग्रिफिन बहुत ही तेज दरार के पर्सन थे, यानी साइंटिस्ट थे। तेज दरार थे तभी ना इन्होंने अपने आप को एक ऐसा ड्रग्स बना लिया था। तो बहुत ही तेज दरार के यह साइंटिस्ट थे, बट यह एक लॉलेस पर्सन था, कानून को मानने वाला पर्सन नहीं था, कानून को नहीं मानता था। इसलिए जहां यह रहता था इसके रूम मालिक या मालकिन इससे हमेशा परेशान रहता था और हमेशा वह चाहते थे कि इसको यहाँ से बाहर निकाल दिया जाए। तो वह उसकी परेशानी, उसके बिहेवियर से यह परेशान थे, क्योंकि वह तो हमेशा इसको बाहर निकाल देना चाह रहा था, या टाइम पर उसको रूम रेंट नहीं देता होगा, किराया नहीं चुकाता होगा, इसलिए वह इसे बाहर निकाल देना चाहता था। तो यह भी उससे परेशान था। तो एक दिन इन्होंने डिसीजन लिया कि इसका कुछ, कुछ ना कुछ क्षति हम पहुंचाएंगे, उसके बाद ही यहाँ से हम जाएंगे। तो इन्होंने डिसीजन लिया कि क्यों ना इसके घर को जलाया जाए, और इन्होंने उसके जो उसके ऑनर थे, उसके रूम मालिक थे, उसके घर को ही जला दिया। और जब इन्होंने उसके घर को जला दिया और वहां से फरार हुई। तो फरार कैसे हुई? तो फरार होने के लिए इन्होंने क्या किया कि उन्होंने जितने भी कपड़े पहने थे उस कपड़े को उतार दिए, क्योंकि इनविजिबल जब होना था तो कपड़ा जो है सो एक नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म है, एक निर्जीव पदार्थ है यह, और ये तो सजीव पदार्थ था, लिविंग ऑर्गेनिज्म था वो साइंटिस्ट। तो उसको जो चमत्कार, जो मिरेकल मिला हुआ था, वह अपने आप को इनविजिबल कर सकता था ना, कपड़े को तो नहीं कर सकता था ना। तो कपड़े को उतारा और वहां से दौड़ते हुए भागा, दौड़ते हुए। और जब वह दौड़ते हुए भागा तो उसके पास तो पैसे नहीं थे, वह होमलेस भी हो चुका था। तो वह लड़का वांडर बन गया, यानी आवारा लड़कों की तरह जिंदगी जीने लगा, बन गया। जब आगे भागा तो उस टाइम जब वह भागा वह मिड विंटर का टाइम था, यानी जनवरी का टाइम था। तो आप जानते हैं कि जनवरी में कितनी ठंड पड़ती है, बहुत ठंड पड़ती है ना, और वो भी इंग्लैंड जैसे शहर में, लंदन जैसे शहर में, इंडिया की अपेक्षा वहाँ जो है सो ठंड और ज़्यादा होती है। तो और वह जो है सो नेक्ड अवस्था में था, भले वह ट्रांसपेरेंट था तो उसे ठंड की भी फीलिंग होती थी, गर्मी की भी फीलिंग होती थी, हर चीज़ का फीलिंग होता था। भले वह ट्रांसपेरेंट हो जाता था, इनविजिबल हो जाता था, लेकिन उसे फीलिंग हर किसी चीज़ की होती थी। तो उसे जब मिड विंटर का सीजन था और जनवरी का सीजन था तो उसे ठंड पड़ने लगी, ठंड लगने लगी और भूख भी लग गया, लेकिन उसके पास पैसे भी नहीं थे और ना ही कपड़े थे। वह नंगे वहां से भागा था, नंगे भागा था, कपड़ा को खोल खाल के तो भागा था ना, नंगे नंगे वहां से भागा था। तो उन्होंने सोचा कि किसी दुकान में जा कर के, चाहे किसी दुकान में, शॉप मॉल में जा कर के क्यों ना हम कपड़ा पहन लें।
तो उसके आँखों के सामने एक बिग स्टोर दिखाई दिया। लंदन में एक बिग स्टोर दिखाई दिया और वो उस स्टोर में वह इंटर करता है लड़का। और वह जब इंटर करता है, लेकिन वह जो टाइम होता है शाम का टाइम होता है। जब शाम का टाइम होता है इंटर करता है और उसके इंटर करते ही जो है वहाँ के शॉपकीपर या असिस्टेंट्स उन्होंने गेट को बंद कर देता है। तो ये तो और परेशानी में पड़ जाता है कि अब क्या होगा। तो उन्होंने सोचा कि मुझे ठंड लग रही है, सबसे पहले मुझे कपड़े पहनने दो। जब वह अंदर गया तो देखा कि कपड़े पूरा टंगा हुआ था। यहाँ जो टंगा था शर्ट है तो पैंट है तो रेन कोट है तो कोट है, ओवर कोट है, कैप है वगैरह बहुत सारे कपड़े को देखा तो उसकी आंखें चकमका गई। लेकिन उसे ठंड को शांत करना था, इसलिए उन्होंने ओवर कोट को पहन लिया, शर्ट पैंट को जो भी था वो पहन लिया। जब पहन लिया, अपनी ठंड को उन्होंने शांत कर लिया, अपनी ठंड से राहत जब उसे मिल गई तो उसे पेट के लिए भी तो पूजा करना था ना, तो पेट के लिए भोजन कहाँ से आएगा। तो उन्होंने ढूंढने लगा कहीं भोजन है, तो उसे एक किचन दिखाई दिया और उसे किचन में जब इंटर करता है तो देखो भगवान इसका कितना साथ देता है। जब उस किचन में जाता है तो बंदे के लिए वहाँ मीट भी बना होता है और कॉफ़ी भी रखी होती है। और उन्होंने जब मीट को देखता है तो वह मारता है, मीट को खा लेता है और कॉफ़ी भी पी लेता है। लेकिन आजकल के ज़माने में जब मीट जो है सो सूखा मीट तो खाया नहीं जाता, उसके साथ तो कुछ ड्रिंक लेना ही पड़ता है ड्रंकन पर्सन के लिए। जो ड्रंकन पर्सन होता है उसके साथ कुछ ड्रिंक लेता ही है। तो इन्होंने उस वाइन, वहाँ वाइन भी रखा हुआ था और वाइन को, मीट को और कॉफ़ी को पिया, कस के पिया। उसके बाद यह अपने आप को रिलीफ महसूस किया। जब रिलीफ महसूस किया उसके बाद सोचा कि अब थोड़ा आराम कर लिया जाए। जब आराम करने के लिए सोचा तो तुरंत ही इसके सामने पिलो, क्विल्ट यानी रजाई, तकिया, गद्दा पूरा इसके सामने दिखाई दिया, पलंग दिखाई दिया इसके सामने। जब दिखाई दिया तो सोचा वाह मेरी ज़िंदगी तो ऐसो आराम है। वहाँ तुरंत जो है उस, उस पर लेट गया और लेट गया और सो गया। लेकिन इसके लिए ज़्यादा परेशानी तब हो गई जब यह सुबह जल्दी नहीं उठ पाया। इसे यह तो थका हुआ था यह बंदा, सुबह जल्दी नहीं उठ पाया। तो आ, तो क्या हुआ कि सुबह जब हुई तो असिस्टेंट तो आएंगे, शॉपकीपर तो आएंगे, तो असिस्टेंट जो है उस बिग स्टोर का असिस्टेंट आता है और वह शॉप को देखता है तो वह देखता है विचित्र यानी एक स्ट्रेंजस घटना, इंसिडेंट घटी होती है, यानी सामान इधर उधर बिखरा होता है, कपड़ा इधर उधर बिखरा होता है। वह सोचता है कि यहाँ तो लॉक है, डोर तो लॉक्ड है पूरी तरह से, तो यहाँ इंटर कौन किया, कोई घोस्ट तो नहीं है, कोई भूत तो नहीं है। फिर आगे जाकर के देखता है तो एक पर्सन, एक आदमी उस क्विल्ट पर, रजाई पर, गद्दा पर सोया हुआ था, तो पूरा ऐसो आराम से सोया हुआ था। जब उसे देखता है तो वहाँ जाता है, नज़दीक जाता है तो उस पर्सन की नींद खुलती है। ग्रिफिन जो साइंटिस्ट हैं, इसकी नींद खुलती है और वह देखता है असिस्टेंस, और वह भागने की कोशिश करता है। लेकिन भागे तो भागे कैसे, भागने के लिए इसे कपड़े तो उतारना पड़ेगा ना, तो कपड़े कैसे उतारेगा। चारों तरफ से इसे घेर लिया, लेकिन धीरे धीरे इन्होंने कपड़े को उतार ही लिया और वहां से दौड़ते हुए भागा, दौड़ते हुए भागा। लोग इसका पीछा किए लेकिन वहां से तुरंत भागा। किसी तरह इन्होंने कपड़े को उतारा और वहां से भागा। जब वह वहां से भागा तो फिर यह दूसरी बार इसके साथ ऐसी इंसिडेंट हुई कि इसे फिर ठंडी लगने लगी, क्योंकि वह पूरी तरह तो नेक्ड हो चुके थे। भले वह ट्रांसपेरेंट इनविजिबल थे, लेकिन वह तो एक नंगा पर्सन ही थे ना, उसे तो ठंड तो लगेगी ही। तो इन्होंने सोचा कि अब ठंड को कैसे शांत किया जाए। तो फिर आगे कुछ दूर जाता है तो इसे थिएट्रिकल, थिएटर जहाँ चलती ना, तो थिएट्रिकल कंपनी का शॉप दिखाई देता है। Theatrical, T H E A company, theatrical company का शॉप इसे दिखाई देता है। वह सोचता है क्यों ना इस कंपनी के इस शॉप में हम घुस जाएं, हमको कुछ क-, कपड़ा पहनने के लिए मिल जाएगा। जब उस कंपनी के आने उस शॉप के अंदर यह घुसता है तब इसे एक कैप दिखाई देता है। कैप जो किनारों से लगा हुआ था ना, किनारों किनारे जैसे फैला हुआ रहता है, उस तरह का इसे कैप दिखाई देता है। फिर थोड़ा दूर आगे जाता है तो इसे ओवर कोट दिखाई देता है, फिर सूट दिखाई देता है, थ्री पीस टू पीस जितना भी पीस होता है सब कुछ दिखाई देता है। कपड़े का दुकान है तो क्यों नहीं दिखाई देगा, तो जितना भी पीस होता है सब पीस इसे दिखाई देता है। और जो भी यह पहनने लायक था सारा पहन लिया। और थोड़ा दूर आगे जब गया दुकान में ही, जब थोड़ा आगे बढ़ा तब देखा इसे गूगल्स भी दिखाई दिया, चश्मा, इन्होंने ब्लैक चश्मा भी पहन लिया, टोपी भी पहन लिया, सूट भी पहन लिया, ब्लाउजर चढ़ा लिया, पूरा यह पैक हो गया, एक सेठ की तरह, एक राजा की तरह, सेठ की तरह यह हो गया, अब पूरा पहन के तैयार हो गया। लेकिन वहाँ के लोगों को पता चल गया। फिर इसे भनक लगी कि यहाँ के लोगों को पता चल गया, तो वह क्या करता है कि जितने भी पैसे थे वहाँ, उस पैसे को उठा करके वहाँ से भाग जाता, पैसे को चोरी करके वहाँ से भाग जाता है। लेकिन अपर जो है इसका पीछा करने वाला कोई नहीं होता है। जब इसका पीछा करने वाला कोई नहीं होता है तब इसके पास पैसे भी बच जाते हैं और कपड़े भी बच जाते हैं, इसलिए यह सेफली जो है सो वहाँ से भाग जाता है।
परंतु यह डिसीजन लेता है कि यदि हम यहाँ रहेंगे, यह लंदन शहर मेरे लिए बहुत नुकसानदायक होगा, क्योंकि हम मेरे साथ बहुत ऐसी इंसिडेंट घट चुकी है। यदि हम यहाँ रहेंगे तो हो सकता है मेरे साथ और बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए इस शहर को ही हम छोड़ देंगे। तो उन्होंने डिसीजन लिया कि एक विलेज चलते हैं हम, और आपिंग नामक एक विलेज के लिए वह ट्रेन भी बैठ जाता है। आइपिंग नामक विलेज, आइपिंग, आपिंग नामक एक विलेज है, उस विलेज के लिए यह ट्रेन भी बैठ जाता है। और जब आइपिंग पहुंचता है तब रहने के लिए तो इसे कमरा तो लेना पड़ेगा ना, तो कमरा भी यह लेता है, किसी होटल में जाता है और वहां से दो कमरे लेते हैं। बट जहां यह होटल में कमरे लेने के लिए जाते हैं वहां रूम का मालिक नहीं होता है, बल्कि रूम मालिकिन होती है। रूम मालिक नहीं होता है बल्कि रूम मालिकिन होती है, जिसका नाम मिसेज हॉल था। मिसेज हॉल, उसकी मालकिन का नाम मिसेज हॉल था। जब उस मालकिन ने इसको देखा, इस साइंटिस्ट को देखा, तो उसके मन में विचित्र सा, विचित्र जैसा इंसिडेंट चलने लगा, यानी विचित्र कुछ चलने लगा उसके मन में। उसे लगा कि यह पर्सन कोई साधारण पर्सन नहीं है, इसके पास कुछ न कुछ क्वालिटी है, कुछ न कुछ गुण है। इसलिए उस महिला की निगाहें जब उस पर्सन ग्रिफिन की आंखों से टकराई तो इस महिला का अट्रैक्शन उस ग्रिफिन की ओर होने लगा। इस महिला का अट्रैक्शन उस ग्रिफिन की ओर होने लगा और इस महिला ने चाहा कि हम उससे फ्रेंडशिप करेंगे, और ये महिला को उस ग्रिफिन से प्यार हो गया। पहली ही नज़र में उसे प्यार हो गया, लेकिन ग्रिफिन ने इसको अवॉइड कर दिया। ग्रिफिन बोले कि I have lot of work so don't disturb me, मेरे पास बहुत सारे काम हैं इसलिए मुझे डिस्टर्ब मत कीजिए, मुझे अपने काम करने दीजिए, आप जहाँ हैं वहाँ रहिए। लेकिन वह मैम जो मिसेज हॉल थी, इसे तो प्यार हो चुका था उससे, उसकी ओर अट्रैक्शन हो चुकी थी, वह अट्रैक्ट हो चुकी थी। वह चाहती थी कि उसके साथ वह फ्रेंडली हो जाए। वह भी अच्छी खासी दिखती थी, इसलिए वह चाहती थी कि उसके साथ फ्रेंडली हो जाए, बट वो जो है सो उसको इग्नोर कर दिए और अवॉइड करने लगे। वह जब उसको रूम दिखाता है, कमरा दिखाता है, वह अपने कमरे के अंदर आती, आते हैं। कौन? तो वही साइंटिस्ट ग्रिफिन कमरे के अंदर आते हैं। कमरे के अंदर आने के बाद तुरंत यह अपने डोर को लॉक कर देते हैं और अपने सामान को सजाते हैं। सजाने के बाद कुछ दिन जब होता है तो वह मिसेज हॉल उसको रूम का किराया मांगने के लिए आती है। जब मंथली पूरा हो जाता है ना तो रूम का किराया मांगने के लिए आती है, लेकिन इसके पास किराया था ही नहीं, जो भी पैसे थे सारे पैसे खर्च हो गए थे। इन्होंने बोला कि हम पैसे चुका देंगे, किराया कुछ दिन में दे देंगे, मेरा चेक आने वाला है, जब चेक आ जाएगा तो हम आपको किराया दे देंगे।
तो बोला ठीक है दे देना। तो मिसेज हॉल चली गई, लेकिन मिसेज हॉल का अट्रैक्शन हमेशा इसकी ओर बढ़ता रहता था, जब भी ग्रिफिन को देखता था वह इसकी ओर अट्रैक्ट होती रहती थी। तो वह तो चला गया। तो ये इसके माइंड में अब जो ग्रिफिन थे साइंटिस्ट, इसके माइंड में चलने लगा कि अब हम पैसे चुकाएंगे तो चुकाएंगे कहाँ से, इसको पैसे मंथली जो किराया है वो किराया कहाँ से देंगे। <clears throat> तो इन्होंने डिसीजन लिया कि फिर से चोरी किया जाए, वही काम फिर से चोरी किया जाए। तो अब जो इन्होंने टारगेट बनाया वह किसको, तो एक क्लर्जी मैन को टारगेट बनाया। Clergy man, C L E R G Y, clergy man को टारगेट बनाया। क्लर्जी मैन एक चर्च से रिलेटेड पर्सन होते हैं, मैन होते हैं, इसको इन्होंने टारगेट बनाया क्योंकि यह थोड़े अच्छे घर के लग रहे थे, थोड़ा पैसा वाला लग रहे थे, तो इसका घर को इन्होंने टारगेट बनाया। और रात को इसके घर में इंटर कर जाता है, क्योंकि इसके पास तो ऑलरेडी पावर था कि जब भी मन चाहे तब यह अपने आप को इनविजिबल हो जाता था, अदृश्य हो जाता था। इसलिए किसी भी घर में घुस जाना और वहाँ से चोरी करना इसके लिए सरल बन जाता था, इजी बन जाता था। तो यह जो है उसके कमरे में घुस जाता है, क्लर्जी मैन के कमरे में। क्लर्जी मैन और उसकी वाइफ सो रही होती है, लेकिन कुछ देर बाद उसे चिन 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 की आवाज़ सुनाई देता है, किसी कॉइन्स के आवाज़ सुनाई देता है। इसे लगता है कि कुछ कॉइन्स के कोई घुसा है, कोई घुसा है। अब कोई घुसा है तो जो ही इसे आवाज़ सुनाई दिया तुरंत यह उठता है और उठता है एक रड ले लेता है, रड जो लोहे का रड होता है ना, वो रड ले लेता है क्लर्जी मैन, और रड लेकर के तुरंत जाता है दूसरे गेट के, दूसरे रूम के दरवाजे पर, और वहां जाता है और धीरे धीरे फाटक को खोलता है, धीरे धीरे दरवाजे को खोलता है और तुरंत बोलता है सरेंडर। एकदम रड को उठाता है और बोलता है सरेंडर। और जो ही धीरे धीरे बोलता है, खोलता है, और उन्होंने अपनी वाइफ को बोलती है कि देखो रूम में कौन है। जब वह वाइफ धीरे धीरे देखती है, ये तो पूरा तैयार रहता है रड लेकर के, और वह वाइफ देखती है कि कौन है रूम में। जब देखती देखती है कोई नहीं। यह एक मिरेकल था, चमत्कार था, एक विचित्र इंसिडेंट था, स्ट्रेंजर्स इंसिडेंट था कि उसके घर में कोई नहीं था, लेकिन आवाज़ आ रही थी। बोला देखो कोई तो होगा, कहीं तो टेबल के नीचे छुपा होगा, चाहे कहीं के दरवाजे के नीचे छुपा होगा, पीछे छुपा होगा, देखो। जब देखती है उसकी वाइफ, ये तो पूरा रड लेकर के तैयार होता है, लेकिन जब उसकी वाइफ देखती है तो कोई नहीं था, लेकिन उसकी निगाहें, उसकी आंखें पड़ती है उसके अलमारी पर जहां उन्होंने पैसे को रखे थे, और उस अलमारी को वह खुला पाता है और उसमें जितने भी पैसे थे वह पैसे चोरी हुआ पाता है कि वह पैसे वहां नहीं था।
उन्होंने पैसे को रखे थे घर के लिए, घर के कामकाज को चलाने के लिए, लेकिन वह पैसे नहीं था, पूरे चोरी हो चुका था। और ग्रिफिन जो है सो वहाँ से भाग गया था। जब वहाँ से भाग गया, तीन बजे रात की बात है, वह शोर करता है कि कोई चोर है, चोर है, मेरे घर से पैसे चुरा करके लेके भाग गया, कोई आओ। तब आस पड़ोस के लोग जो हैं सो आते हैं, एकत्र होते हैं और देखते हैं कौन है, और वह एकत्र होते हैं, लेकिन ग्रिफिन तो भाग गया। ग्रिफिन भाग करके तो घर आ गया। बट चार बजे के आसपास मिसेज हॉल और उसका हस्बैंड मिस्टर हॉल, उन्होंने देखता है कि ग्रिफिन का डोर खुला है। जब ऊपर जाता तो देखता है कि ग्रिफिन का डोर खुला है, जो कि उसका डोर दरवाजा कभी नहीं खुला रहता था, हमेशा बंद रहता था। लेकिन वह देखा कि दरवाजा खुला है, कोई तो बात है इसमें, जो कि इसका दरवाजा डोर खुला है। उन्होंने सोचा कि क्यों ना हम अंदर जाकर के देखते हैं कि यह क्या करता है, यह छोरा अंदर में क्या करते रहता है, कौन सा साइंटिस्ट का काम करता है। दरवाज़ा यदि खुला है तो जाने में थोड़ी आसानी है, कोई भी चल जा सकता है। तो सोचा कि जा कर के देखते हैं। तो वह दरवाजे के इंटर किया और देखता है दरवाजे के आने उसके रूम में कोई नहीं था। जब कोई नहीं था तो वह अपने आप को सोचने लगता है कि ये कैसे हो सकता है, इसका दरवाजा खुला है और कोई नहीं है, ये कैसे हो सकता है। फिर इसे लगता है कि यह छोरा कहीं गया, लेकिन उसे ये भी दिखाई दिया कि जो कपड़े को वह पहनते थे वह कपड़ा भी बेड पे पड़ा हुआ था, वह कैप जो पहनता था वह कैप भी पड़ा हुआ था, जो शूज वह पहनता था वह शूज भी पड़ा हुआ था, जो भी वह पहनता था वह वहीं बेड पे पड़ा हुआ था। वह अपने आप को एक सोच रहा था कि सारे के सारे कपड़े तो इसके यहीं हैं, तो ये छोरा गया कहाँ? और जब गया तो ये तो कुछ पहन के नहीं गया है, तो नंगे कहाँ गया? नेक्स्ट कंडीशन में यह गया तो गया कहाँ? और मिसेज हॉल जो है सो उसकी बुराई करने लगती है। जब मिसेज हॉल उसकी बुराई करने लगती है ग्रिफिन की कि यह जो इंसिडेंट हो रहा है, हमको लगा है कि उसके घर जो चोरी हुआ, यह चोरी कोई और नहीं बल्कि इसी ने किया है, यानी चोर कोई और नहीं बल्कि ग्रिफिन है। जब ग्रिफिन, ग्रिफिन तो वहीं कमरे में अवेलेबल था, वह तो इनविजिबल पोजीशन में था, अदृश्य था, ट्रांसपेरेंट था, वह तो सब सुन रहा था। जब इस उसके अपनी बुराई को वह सुनता है तो वह कैप को उठाता है, उसके कैप जो टेबल पर रखा हुआ था टॉपी, उस टॉपी को उठाता और वह मिसेज हॉल को फेंक करके मारता है। मिसेज हॉल को लगती है तो वह डर जाती है। व्हाट्स इज मिरेकल, यह कैसी घटना है, कौन सी घटना है, कौन सी चमत्कार है कि यहाँ कोई तो है नहीं, लेकिन हमको तो मार रहा है, कोई मार रहा है, क्या यहाँ तो घोस्ट नहीं है, भूत तो नहीं है? जो ही उन्होंने भूत का नाम लिया और वो बोली कि यह जो भूत है तो वो भूत इसी छोरे की वजह से आया है, यही साइंटिस्ट ग्रिफिन की वजह से आया है। फिर जो ही ग्रिफिन की नाम लिया, ग्रिफिन ने अब चेयर हुई उठा लिया और चेयर ही उठा लिया और उसके, उसको किसको, मिसेज हॉल को मारने के लिए चले जाता। जब मिसेज हॉल को मारने के लिए चेयर चले जाता तो मिसेज हॉल झुकती है डर से, वह और ज़्यादा डर जाती है और डरते हुए वहाँ कमरे से बाहर निकलती है। और जब जो ही कमरे से बाहर निकलती है अचानक दरवाज़ा बंद हो जाता है। यह और ज़्यादा डरावना की बात है। उसे और ज़्यादा शक हो गया कि यहाँ कोई भूत है, क्योंकि यहाँ तो कोई पर्सन नहीं था, कोई तो था नहीं, लेकिन जो ही हम लोग बाहर निकले अचानक दरवाज़ा बंद हो गया। अंदर में जब थे कोई टॉपी से मार रहा था तो कभी कुर्सी से मार रहा था, चेयर से मार रहा था। वहाँ से भागी आई, लेकिन उसे पता चला कि उसे शक हो गया कि ये जो रीजन है, ये जो वजह है, कोई और नहीं बल्कि ग्रिफिन है। ग्रिफिन के बारे में आस पड़ोस के लोगों को भी शक हो गया। जब आस पड़ोस के लोगों को भी शक हो गया तो उन्होंने इन्फॉर्म कर दिया पुलिस को। जो विलेज का कांस्टेबल था उस कांस्टेबल को भी इन्फॉर्म कर दिया। कांस्टेबल आए, कांस्टेबल आए तो कांस्टेबल आने से पहले यह मिसेज हॉल जो है उन्होंने सोची कि जा कर के हम ग्रिफिन को समझाते हैं क्या क्या सच्चाई है, क्या झूठा है, उसके बारे में बात करते हैं। हो सकता है कि वह कुछ बता दे हम लोगों को, तो बता दे तो उसके लिए थोड़ा आसान पड़ जाएगा, क्योंकि वह महिला जो मिसेज हॉल थी उससे प्यार तो करती थी ना, भले कितनों नफरत करे लेकिन जो इंसान प्यार करता है वह कभी उसके लिए बुरा नहीं चाहता है। इसलिए उन्होंने सोचे कि हम इसे प्यार तो करती हूँ, इसके लिए बुरा नहीं चाहती थी। वह उसके पास बात करने के लिए गई और बोली कि ग्रिफिन आप सच सच बताइए कि क्या जो चोरी हुआ है, पैसा चोरी करने वाले आप हैं, क्या वह पैसे को आप ही चोरी किए हैं, या जो भी इंसिडेंट मेरे साथ घटा, जो भी चेयर का इंसिडेंट था या कैप का इंसिडेंट था, वह इंसिडेंट का जो रोल्स था वो आप ही का था, क्यों आप ही के वजह से तो नहीं ऐसा हुआ? तो वह गुस्सा हो गए। कौन? तो ग्रिफिन गुस्सा हो गए। उन्होंने बोले कि हमको पहचानते नहीं आप, आप समझ क्या रखे हैं हम कौन हैं, जानते हैं, जानना चाहते हैं हम कौन हैं। सो हम बोले ठीक है, जान दिखाते हैं हम कौन है। सो उन्होंने क्या किया, कैप को उतारा और इतना जो पार्ट था इतना पार्ट को इनविजिबल कर लिया, अदृश्य कर लिया। और जब इतना ही पार्ट इसे दिखाई देने लगा तो और डर गया, अरे भूत है, भूत है, भूत है, कोई घोस्ट है, भूत है। वह डरते हुए वहां से दरवाजे से बाहर निकली।
जस्ट that time, उसी टाइम जो है सो पुलिस आता है और कमरे के अंदर प्रवेश करता है। जब कमरे के अंदर इंटर करता है तो देखता है कि एक ऐसा इंसान जिसका उसको पकड़ करके ले जाना था, वह एक ऐसा इंसान था जिसका हेड ही नहीं था, सर ही नहीं था, बल्कि इतना ही था। उन्होंने उसको पकड़ने की कोशिश करने लगा। जो भी कांस्टेबल थे, एक दो चार गो जो भी थे, उन्होंने उसको पकड़ने की कोशिश करने लगा, लेकिन पकड़ नहीं पाया। अब ग्रिफिन ने सोचा कि अब मेरे लिए बहुत प्रॉब्लम की बात है, मुझे यहाँ से भागना चाहिए। लेकिन भागने के लिए उसे कपड़े तो उतारना पड़ेगा ना, कपड़े उतारेगा तब ना वह भाग सकता है, तो वह कपड़ा कैसे उतारेगा। लेकिन धीरे धीरे किसी तरह से उन्होंने कपड़ा उतारा और जो ही धीरे धीरे उसे कपड़ा उतार लिए उन्होंने अपना कपड़ा, तो वह इनविजिबल हो गए। और जब इनविजिबल हो गए तो जो उसको कांस्टेबल पकड़ने के लिए आए थे, कभी इधर से मुक्का लग रहा था तो कभी इधर से मुक्का लग रहा था, लग रहा था अरे बाप ये क्या है, इधर स्ट्रेंजर्स वाली बात है, कोई घोस्ट तो नहीं है, व्हाट्स इज मिरेकल, यह कैसी घटना है। इधर से कभी मुक्का तो कभी इधर से मुक्का, इधर से मुक्का, कभी इधर से मुक्का, और मार मार करके जो कांस्टेबल था उसको बेहोश कर दिया, कॉन्शियस कर दिया, बेहोश, वह बेहोश हो गया। और ग्रिफिन जो है वहां से भाग निकला, यानी ग्रिफिन वहां से भी भाग निकलने में सक्षम हुआ, वहां से भी भाग निकला। तो ये स्टोरी जो है यहाँ पर एंड अप होती है, समाप्त होती है। तो हम लोग इस स्टोरी में देखें कि भले उसके पास ऐसी शक्ति था, ऐसा पावर था कि वह इनविजिबल हो सकता था, लेकिन क्या उसके लिए ज़िंदगी जीना आसान था? वहाँ रूम मालकिन के द्वारा भगा दिया गया, फिर बिग स्टोर गया, बिग स्टोर में वहाँ मुक्का धक्का खा करके किसी तरह वह भागा वहाँ से। फिर वहाँ से थिएट्रिकल जब शॉप गया, वहाँ से भी किसी तरह वह भागा। फिर उसके बाद क्लर्जी मैन के घर से भी भागा, फिर इसके घर से भी इसे भागना पड़ा। और इसकी ज़िंदगी में कभी भी शांति आई नहीं आई। इसलिए फ्रेंड्स, ये जो ज़िंदगी है, ये ज़िंदगी आसान नहीं है। कभी भी शॉर्टकट में मत जाइए, ज़िंदगी आसान नहीं है। ये दुनिया हर किसी के लिए कॉम्प्लिकेटेड है, चाहे कोई भी हो, अमीर हो या गरीब हो, चाहे पंछी हो, चाहे कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म, कोई भी प्राणी क्यों ना हो, हर किसी के लिए ज़िंदगी बहुत कॉम्प्लिकेटेड होती है। इसलिए इसे हंस हंसी खुशी करके बिताइए। मानते हैं यह दुनिया जो है बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है, यहाँ पर आंसुओं को छुपाना पड़ता है, होठों की मुस्कान को छुपाना पड़ता है, अपनों के सामने नज़र नज़रअंदाज करना पड़ता है, गैरों को अपनाना पड़ता है, लेकिन ये दुनिया तो है, ज़िंदगी तो है, ज़िंदगी तो भगवान दिए हैं ना, इसलिए इस ज़िंदगी को अच्छी से जिए। तो इस स्टोरी को यहीं पे एंड अप करते हैं। तो यदि आप लोगों को यह स्टोरी अच्छी लगी होगी या हम लोगों की मेहनत अच्छी लगी होगी तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन उसको भी दबा दीजिएगा। तो it's all about this story. Thanks lot very much. जय हिंद।